इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आप इग्नू से बीएड यानी कि बैचलर ऑफ एजुकेशन का प्रोग्राम करना चाहते हैं तो एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होंगे। तो इसके बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और इग्नू से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इग्नू की तरफ से दो हज़ार चौबीस सेशन का एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म कब तक आ सकता है तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने डिटेल में बता रखा है, इस वीडियो का लिंक नीचे दिया गया है। और अब हम बात करते हैं कि अगर आप इग्नू से बैचलर ऑफ एजुकेशन का प्रोग्राम करना चाहते हैं तो एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको क्या क्या जरूरी डॉक्यूमेंट्स तैयार करने होंगे, तो इसको आप ध्यान से समझिए। सबसे पहले क्या रहता है कि जो आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट रहता है इसको आपको स्कैन करना होता है और जब आप फॉर्म को फिलअप करते हैं तो वहां पर आपको अपलोड करना होता है। अगर आपके डॉक्यूमेंट में कुछ भी प्रॉब्लम रहता है तो जो आपका एप्लीकेशन है इसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो सबसे पहले जो आपका पासपोर्ट साइज का फोटो रहता है ये आपको अपलोड करना होता है। साथ ही में जो आपका सिग्नेचर रहता है ये आपको अपलोड करना होता है। सिग्नेचर आपको व्हाइट पेज पर ब्लैक पेन से करना होता है। साथ ही में आपको एक एज प्रूफ भी देना होता है जिसमें कि आप आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर बर्थ सर्टिफिकेट भी दे सकते हैं। और अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है जैसे कि S C, S T, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस का, तो ये भी आपको देना होगा। अगर नहीं है तो फिर जो आपका एप्लीकेशन है वो जनरल कैटेगरी से फिलअप हो जाएगा। साथ ही में जो आप एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म फिलअप करेंगे, अगर आप ये ग्रेजुएशन के बेसिस पे फिलअप करते हैं तो जो आपका ग्रेजुएशन है इसका फाइनल ईयर का आपको मार्कशीट भी अपलोड करना होगा। और इसके अलावा अगर आपने मास्टर डिग्री भी कर रखा है तो मास्टर डिग्री का भी फाइनल ईयर का जो मार्कशीट है ये आपको अपलोड करना होगा। अगर आपने दोनों ही कर रखा है तो इससे आपका बेनिफिट होगा। इसमें यह रहेगा कि जो आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा तो उसमें आपका ज्यादा नंबर बनेगा। और यदि आपने सिर्फ ग्रेजुएशन कर रखा है तो ग्रेजुएशन का फाइनल ईयर का मार्कशीट आपको अपलोड करना होगा। इसके अलावा क्या है कि अगर आपने एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड का जो कोर्स होता है यानी कि जो टीचर एजुकेशन का प्रोग्राम है, अगर आपने ये फेस टू फेस मोड में कर रखा है तो इसका जो सर्टिफिकेट रहता है ये भी आपको अपलोड करना होगा। इग्नू में अगर आप बीएड में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जो टीचर एजुकेशन का प्रोग्राम है अगर आपने कर रखा है तो ही आपको एडमिशन दिया जाएगा, अदरवाइज नहीं दिया जाएगा। और ये जो प्रोग्राम है आपका टीचर एजुकेशन का, ये आपका फेस टू फेस मोड में होना चाहिए। फेस टू फेस मोड यानी कि जिसमें कि आपको स्कूल में जाकर के पढ़ाना होता है। ज्यादा जानकारी के लिए आप इस वाले पोस्ट पर आ सकते हैं, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहाँ पर आपको बीएड एडमिशन से रिलेटेड सभी जानकारी हिंदी में देखने को मिल जाएगा। साथ ही में एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आ सकता है वो भी यहाँ पर बताया गया है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पिछले साल का क्या है वो आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, इस साल का भी नहीं पता चला है। और सबसे इंपॉर्टेंट आप नीचे करेंगे तो जो टीचर एजुकेशन का प्रोग्राम है एनसीटीई रिकॉग्नाइज्ड द्वारा, उसका पीडीएफ भी आपको यहीं पर मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से ओपन हो जाएगा। इनमें से भी किसी कोर्स को आपने कर रखा है फेस टू फेस मोड में तो आप बीएड का एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म फिलअप करने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। इसके अलावा और भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो कि आप यहाँ ऊपर आकर के पढ़ सकते हैं। और साथ ही में पिछले साल की बात करें तो इसके साथ क्या रहता है कि जो आप रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो इसमें आपका वन थाउजेंड रुपीज रजिस्ट्रेशन फीस भी लगता है, तो ये आपको ऑनलाइन ही सबमिट करना होता है। इस बार का अभी पता नहीं चला है, वो जब एप्लीकेशन आ जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखना है, ताकि इग्नू से रिलेटेड जो भी अपडेट आता है, जैसे ही बीएड का एंट्रेंस एग्जाम का एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा फॉर्म वगैरह कैसे फिलअप करना होगा, कब आपका काउंसलिंग होता है, कब मेरिट लिस्ट बनता है, सब कुछ आपको टाइम टू टाइम इस चैनल के माध्यम से पता चलता रहेगा। तो बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। तो अगर आप बीएड में एडमिशन लेना चाहते हैं, एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, तो ये जरूरी डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करने होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ कि मान लीजिए कि अभी आप किसी भी स्कूल में बच्चों को पढ़ाते हैं, तो अगर आपके पास इसका एक्सपीरियंस है, जैसे कि छह महीने का एक्सपीरियंस है, एक साल का एक्सपीरियंस है या फिर दो साल का है, जितना भी है, जब आप एडमिशन का यानी कि एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहां पर अगर आप इसको बताते हैं, वैसे वहां पर आपसे पूछा जाता है कि आपके पास कोई एक्सपीरियंस है या फिर नहीं, अगर रहता है तो वो आपको देना होता है। तो ऐसे में ये रहता है कि जो आपका मेरिट लिस्ट तैयार होगा तो उसमें ज्यादातर चांस रहता है कि जो आपका ज्यादा नंबर बनेगा, और ज्यादा नंबर बनेगा तो फिर ज्यादातर चांस बन जाता है कि जो आपका फाइनल एडमिशन है वो आपको दे दिया जाता है। बाकी फीस वगैरह का डिटेल जब इस साल का एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा तो उसमें आपको डिटेल में बताया जाएगा। जब आ जाएगा तो मैं आपको दूसरे वीडियो के माध्यम से बता दूंगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।